हमारे राज्य महाराष्ट्र में जनवरी से अक्टूबर के बीच में तेईस किसान भाई और बहनों ने आत्महत्या कर ली है। प्रतिदिन एवरेज पकड़ें तो सात किसान प्रतिदिन आत्महत्या करते हैं, जिसमें जो सबसे बड़ी संख्या है अमरावती और संभाजी नगर का डिवीजन है। आपको जानकर हैरानी होगी कि आंकड़ा हमने नहीं दिया है, ये महाराष्ट्र राज्य के आपदा मंत्री अनिल पाटिल जी का बयान है। और जो आंकड़ा आया है आपको हैरान कर देगा। आंकड़ा है कि अमरावती विभाग में नौ सौ इक्यावन किसानों ने आत्महत्या की है और छत्रपति संभाजीनगर विभाग में 877, नागपुर विभाग में दो सौ सत्तावन, नासिक विभाग में दो सौ चौवन और पुणे मंडल में 27 किसानों ने खुदकुशी की है और आत्महत्या की है। कोई सुध लेने वाला है? कोई जिम्मेदारी उठाने वाला है? जब हमारे किसान भाई बहन अपने फसल को उगाते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, इस उम्मीद में कि हमें कुछ पैसे मिल जाएंगे तो हम अपना परिवार चलाएंगे, लेकिन असमय बरसात हो जाती है, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है, फसल नुकसान में चली जाती है। बीमा कंपनियां पैसा देने की जगह उनका मजाक उड़ाती हैं। कहीं कहीं बावन रुपया, कहीं पैंतालीस रुपए का भी चेक किसान भाई बहनों को दिया गया है। यह मजाक नहीं तो और क्या है? मंत्री जी कह रहे हैं कि किसान भाई बहन जैसी आत्महत्या करते हैं, एक लाख रुपए का चेक उनके घर हम पहुंचा देते हैं। कोई बहुत बड़ा एहसान करते हैं क्या आप? हमारे देश के नागरिकों की जान की कीमत एक लाख रुपया है। हमारे देश के किसान भाई बहन हमारे देश की संपत्ति है। हमारी संपत्तियों का भरपाई लाख दो लाख रुपए से हो सकता है क्या? कोई इस सरकार में सुध लेने वाला नहीं है। आप सोचिए कि एक साल में, एक साल भी अभी पूरा नहीं हुआ और तेईस किसान भाई बहन आत्महत्या कर ले रहे हैं और ट्रिपल इंजन की सरकार अहंकार में चूर है, कोई सुध लेने वाला नहीं है। इन्हें केवल सरकारें बनाना हो, बिगाड़ना हो, पार्टियों को तोड़ना हो, फोड़ना हो, इसमें ज्यादा रस रहता है, लेकिन किसान भाई बहनों की कैसे सेवा कर सकें इनको कोई ध्यान नहीं रहता। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। हमारे किसान भाई बहन चुनाव का इंतजार कर रहे हैं, आने दीजिए चुनाव, सरकार को सबक जरूर सिखाया जाएगा।